बड़े लोगों को जो Constitution ओधों पे होते हैं उनको इस प्रकार की hate speeches नहीं देनी चाहिए कुछ दिन पहले Supreme Court ने अपना इस पे नराज़गी भी व्यक्त की है और पूरे देश में सब अधिकारियों को आदेश दिया है कि जहां भी hate speech होती है हमने वो orders की copies भी उनको दे दी है और हमने कहा है कि जिन जिन लोगों ने और हमने specifically तीन लोगों के against आज अपनी representation दिये है home minister के against दिया है नड़ा साब के against दिया है और तीसरे योगिया ततना जी के against दिया है कि इन लोगों ने अपने शब्दों से जो बाते बोली है वो hate speech की परियावाशा में आता है और इसलिए election commission को in terms of the law of the land in terms of supreme court order इस पर action लेना चाहिए